Hello friends, good morning all of you. How are you? I hope you will be good and fit. दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सब इस कोरोना वैश्विक महाकाल में स्वस्थ होंगे। Your heartily welcome friends in Vivekananda online classes. Vivekananda के ऑनलाइन क्लासेस में आप सबका हार्दिक अभिनंदन है। दोस्तों, आपकी टेक्स्ट बुक गोल्डन रेज की जो पोएम नंबर थ्री है, the lotus Kamal, now I am starting it. अब मैं इसको प्रारंभ कर रहा हूँ। Please open your book and try to understand with me. मेरे साथ इसे समझने का प्रयास करें। तोरुदत्त अबाउट the poet बता रहा हूँ दोस्तों थोड़ा सा मैं, क्योंकि रेफरेंस में इस थोड़ा सा इसका आपको हवाला देना होता है कि किसके द्वारा किसने ये पोएम लिखी। Toru Dutt is well known poet of India whose contribution in India writing in English is memorable. Toru Dutt Bharat की एक जानी मानी कवित्री है जिसको अंग्रेजी भाषा में भारतीय लेखन के क्षेत्र में स्मरणीय योगदान रहा। Her father was a rich man of Calcutta. ये कलकत्ता के एक धनिक व्यक्ति थे इनके पिताजी। Her mother had a deep knowledge of the Hindu myth. और इनकी जो माताजी थी उन्हें भारतीय हिंदू पौराणिक कथाओं की गहरी जानकारी थी। This family was impressed by the glitters of the West and had embraced Christianity. ये जो परिवार था वो पश्चिमी जगत की चकाचौंध से, यूरोप महाद्वीप के देशों से प्रभावित था और इन्होंने ईसाई धर्म भी अपना लिया था दोस्तों। But Toru Dutt had a deep attraction for the Indian epics and mythology. लेकिन तोरुदत्त की भारतीय महाकाव्य और पौराणिक साहित्य में गहरी रुचि थी। <clears throat> Mythology यानी पौराणिक साहित्य, पौराणिक। She read the Ramayana and Mahabharata. She read the Ramayana, the Mahabharata, the Vishnu Purana and the Bhagavat. इन्होंने आपने रामायण, महाभारत और विष्णु पुराण और भागवत गीता पढ़ी है। Her imagination was a shaped by this the Indians classical cla, cla, classes. उनकी कल्पना शक्ति को इन भारतीय साहित्य ग्रंथों ने एक आकार दिया कि कैसे क्या लिखना है। Her literature abounds in the culture heritage of India. उनका साहित्य भारतीय की भारत की सांस्कृतिक धरोहर से ओतप्रोत है दोस्तों। अब मैं अपने I am coming on point, अपने बिंदु पे आता हूँ। इस पोएम में किस तरीके से प्रेम का देवता फ्लोरा, जो फूल और वनस्पति की देवी है, उससे एक श्रेष्ठ क्वीन पुष्प की जो निर्विवाद रूप से बिना कोई डिस्प्यूट के सबसे अच्छा पुष्प वो मांगने जाता है। दुविधा उठती है क्योंकि फूलों में श्रेष्ठ होने के लिए गुलाब और कुमुदनी जिसे लिली कहते हैं उसमें एक लंबी प्रतिस्पर्धा है। अब जो लव प्रेम का देवता वो ये चाहता है कि ऐसा पुष्प हो जिसमें गुलाब की भी क्वालिटी हो, विशेषताएं हो और लिली की भी। तो अंततः गत्वा जो फ्लोरा, जो पुष्पों की और वनस्पति की देवी, उन्होंने कमल के फूल को इस योग्य समझा, श्रेष्ठ समझा कि जिसमें दोनों के गुण निहित है।
दोस्तों, और कमल को ही उसको दिया गया। तो कमल, आप जानते भी हो, पुरस्कारों के नाम भी कमल पर रखे गए हैं, पद्म श्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण। और आप ये भी जानते हो दोस्तों कि भगवान विष्णु देवी लक्ष्मी दोनों इस फूल से अति प्रेम करते हैं। तो इस फूल का भारतीय कथा साहित्यों में, भारतीय वेदों में, पुराणों में, माँ इनमें, माँ व्यासों में, इनमें बड़ी महिमा है। इस तरीके से अंततः गत्वा वो तो एक पश्चिमी पुष्प है, लेकिन कमल अपना एक हिंदू संस्कृति का पुष्प माना गया है, इसी को श्रेष्ठ माना गया। Love came to the flora asking for a flower, the would of flowers be undisputed queen. ये बताया जा रहा है दोस्तों कि प्रेम का देवता, लव यानी प्रेम का देवता फूलों की <clears throat> एवं वनस्पति की देवी फ्लोरा के पास आता है और फ्लोरा से एक फूल मांगा है, जो ऐसा फूल जो सर्वमान्य रूप से फूलों की रानी हो, श्रेष्ठ हो और फूलों का श्रेष्ठ किंग हो। The lily and the rose, lily और जो गुलाब है, long long had been be rivals, दोनों एक दूसरे के प्रतिद्वंदी हैं लंबे समय से। डेट हायर ऑनर, इस श्रेष्ठ सम्मान को पाने के लिए, सम्मानजनक पद को प्राप्त करने के लिए, गुलाब तो अपने आप को श्रेष्ठ समझता है और लिली अपने आप को श्रेष्ठ फूलों में। Bards of power had sung their claims, महान कवियों ने उनके दावों को अलग अलग, गुलाब कुछ एक समूह गुलाब को श्रेष्ठ मानता है कवियों का, और एक समूह कुमुदनी जिसे गुलाब वो लिली कहते हैं उसको श्रेष्ठ मानता है, और उनके अपने अपने पक्ष में उन्होंने प्रशंसा में अनेक कविताएं लिखी है। दो the rose can never tower like the pale lily with her Juno Juno mien. इसमें बताया जा रहा है कि दोस्तों पीले रंग की कुमुदिनी जो वर्षा के देवता की बहुत सुंदर पत्नी जूनो के समान सुंदर है दिखने में, तो कुमुदिनी उसके मुकाबले में गुलाब सर्वोच्च स्थान प्राप्त नहीं कर सका। But is the lily lovelier thus between flowers functions rang the strife in a psyche bower. लेकिन गु-, गुलाब तो सर्वोच्च स्थान प्राप्त नहीं कर सकता है, किंतु क्या कुमुदिनी अधिक सुंदर है? इस प्रकार मनुष्य के मन के लता मंडल में, बोर यानी लता मंडप में फूलों के गुटों के बीच ये झगड़ा चल रहा था।
Give me flower delicious as the rose. अब जो प्रेम का देवता है लव, वो कहता है फ्लोरा से कि मुझे ऐसा पुष्प दो जिसमें मधुर सुगंध किसके समान हो? मुझे गुलाब के फूल की मधुर सुगंध जैसी सुगंध का फूल दो, गुलाब की सुगंध जैसी हो। And stately as the lily in her pride, और जिसका गर्व कैसा हो, लिली के समान दिखाई पड़े, वे शानदार फूल दो मुझे। बट ऑफ what colour, तो फ्लोरा पूछती है कि कैसा कलर। पहले rose red love first choose, पहले ने, पहले प्रेम के देवता लव ने कहा कि मुझे रोज़ यानी गुलाब की तरह लाल दो। Then prayed, फिर दोबारा कहा नो लिली वाइट, मुझे सफ़ेद दो। और बोथ प्रोवाइड, और लास्ट में कहा फिर कि मुझे दोनों रंगों के फूल दो। And Flora gave the lotus rose red dyed. तब वनस्पति और फूलों की देवी फ्लोरा ने कमल का फूल दिया जो कि लाल रंग का था और कुमुदिनी के फूल के समान सफ़ेद भी था, डाइड यानी रंगा हुआ था। And lily white the queenliest flower that blows, फूलों के समान कुमुदिनी के फूल के समान सफ़ेद भी था, जो सबसे ज़्यादा शानदार फूल था और खिल रहा था। इस तरीके से अंततः गत्वा वनस्पति और फूलों की देवी फ्लोरा ने कमल का पुष्प को श्रेष्ठ रूप माना, जिसमें दोनों के गुण निहित थे, रोज़ यानी गुलाब के भी और लिली कुमुदिनी के भी, और उनका मिक्स लोटस को माना जिसमें दोनों के गुण, गुणों के निहित थे। इस प्रकार से लोटस को उन्होंने एक अनडिस्प्यूटेड रूप से श्रेष्ठ पुष्प मानते हुए लव प्रेम के देवता को दिया। Friends, your poem is complete here. Please listen this audio again and again and try to it with word meaning. मैं इसके साथ आपको आज वर्ड मीनिंग और क्वेश्चन आंसर पीडीएफ डाल रहा हूँ। प्लीज़ विथ रेफरेंस आपको वो भी विथ रेफरेंस एक्सप्लेनेशन कंटेस्ट के माध्यम से वो भी करना है। जितने दिए होते हैं वो सारे आपको करने होते हैं, रेफरेंस वगैरह। ये go and best of luck.